अमूल का नॉर्मल बटर खा खा के मैं बोर हो गया था, इसलिए मैं अमूल का Garlic butter ले आया। इसकी ग्रीन कलर की पैकिंग बहुत अच्छी लगती है। इसके रैपर में भी लहसुन की पिक्चर बनी हुई है। जैसे ही मैंने खोला, हवा में लहसुन की खुशबू छा गई। कुछ लोगों को ये खुशबू बदबू जैसी लगती है। नॉर्मल बटर के मुकाबले इसको पील करना थोड़ा सा मुश्किल है। इसके अलावा मैंने अमूल का वाइट बटर भी लाया था, जो कि मेरा फेवरेट है। इसकी ब्राउन पैकिंग मुझे बहुत अच्छी लगती है। अमूल के सभी बटर्स में से ये सबसे ज़्यादा हेल्दी है। इन दोनों के कलर्स में भी काफ़ी डिफरेंस है। वाइट बटर फ्रिज के बाहर जल्दी से मेल्ट होना शुरू हो जाता है, लेकिन गार्लिक वाला बहुत स्लोली मेल्ट होता है। मेरे घर वालों को Garlic butter काफ़ी पसंद आया, लेकिन पता नहीं क्यों मुझे ये बटर बिल्कुल पसंद नहीं आया। इसमें लहसुन का फ्लेवर इतना ज़्यादा है कि खाने का सारा जायका ही ख़राब हो जाता है। शायद इसी वजह से इसके ऊपर Garlic butter की जगह गार्लिक स्प्रेड लिखा हुआ है। अमूल जैसे ब्रांड ने ये क्या बना दिया है? मैं तो इसको बिल्कुल नहीं खा सकता। Amogh Lila Prabhu भी इसको नहीं खा पाएंगे। लेकिन this is my personal take, शायद आपको ये पसंद आ जाए। Thank you.